दोस्तों, मिस्टर Jim Rohn का एक बहुत ही फेमस कोट है जिसमें वे कहते हैं कि the major value in job is not what you get, the major value in job is what you become. जिसका मतलब ये है कि असली सवाल ये नहीं है कि आप अपनी नौकरी में कितना कमा रहे हो, बल्कि असली इम्पॉर्टेंट सवाल ये है कि आप उस नौकरी में क्या बन रहे हो। जी हाँ दोस्तों, चाहे आप कोई भी जॉब करें, कोई भी बिज़नेस करें, कोई भी काम करें, वहाँ पे असली सवाल ये नहीं है कि आपको उस जॉब से, उस बिज़नेस से क्या कुछ हासिल हो रहा है, कितने पैसे की इनकम हो रही है। असली सवाल ये है कि आप उस जॉब को, आप उस बिज़नेस को, उस काम को करते हुए किस तरह का इंसान बन रहे हो, आपके अंदर किस तरह के स्किल्स आ रहे हैं, आपका सेल्फ ग्रोथ कितना हो रहा है, आप कितने डिसिप्लिन्ड हैं, आपका नॉलेज, आपका एक्सपीरियंस कैसे बढ़ रहा है और आप किस तरह के इंसान बन रहे हैं। क्योंकि दोस्तों, वास्तव में हमारा जो फ्यूचर है वो इसी बात पे टिका है कि आज के समय, आज के दिन हम क्या कर रहे हैं, आज के हफ्ते, आज के महीने, आज की साल हम क्या कुछ कर रहे हैं, किस तरह के इंसान बन रहे हैं। हम जिस तरह के भी इंसान बनेंगे उसी तरह का हमारा आने वाला फ्यूचर होगा। सिंपली अगर हम ऐसे इंसान बन रहे हैं जिसकी वैल्यू ज़्यादा है, यानी कि हमारे वैल्यू का ग्रोथ लगातार होता जा रहा है, हमारी वैल्यू लगातार बढ़ती जा रही है, तो आने वाले समय में हम बहुत ढेर सारा कमा सकते हैं, हमारी इनकम बहुत तेज़ी से बढ़ सकती है। और वहीं पे दूसरी तरफ अगर हम अपने नॉलेज को वहाँ पे बढ़ा नहीं पा रहे हैं, हमारे स्किल्स में ग्रोथ नहीं हो रहा है, हमारा सेल्फ ग्रोथ नहीं हो रहा है, भले ही हमारे जॉब में हमें ठीक ठाक पेमेंट मिल रहा है, बट अगर हमारा जो पर्सनल ग्रोथ है वो अगर नहीं हो रहा है, तो आपको इस बात को समझना होगा कि कल हमारे साथ बहुत सारी मुश्किलें आ सकती हैं और हमारा जो फ्यूचर ग्रोथ है वो रुक सकता है और फ्यूचर में जो हमारा इनकम है वो उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ेगा क्योंकि हमारा जो सेल्फ ग्रोथ है वो रुका हुआ है। तो चाहे हम कोई भी काम करें, कोई भी जॉब करें, कोई बिजनेस करें, वहाँ पे इंपॉर्टेंट सवाल यही आता है कि भले ही वहाँ पे जो पेमेंट है वो कम हो या ज़्यादा हो, यानी कि जो सैलरी है वहाँ पे जो हमें इनकम हो रही है वो उतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है जितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये है कि आप उस जॉब में किस तरह का इंसान बन रहे हो, क्या कुछ आप वहाँ पे एक्सपीरियंस, नॉलेज हासिल कर रहे हो, किस तरह का स्किल्स आप डेवलप कर रहे हो। तो दोस्तों, I hope कि आप इस सिंपल लेकिन बहुत ही पावरफुल इस वीडियो के मैसेज को ज़रूर याद रखेंगे और हमेशा ये सवाल अपने आप से ज़रूर पूछेंगे कि आप अपने जॉब में, अपने काम में क्या कुछ बन रहे हो, ना कि आप हमेशा इस बात पर फोकस करोगे कि आपको अपने जॉब में क्या कुछ हासिल हो रहा है, कितनी इनकम हो रही है। तो दोस्तों, इस वीडियो का मिस मैसेज बहुत ही सिंपल है, बहुत ही क्लियर है कि आप जो भी काम करें, जो भी जॉब करें, जो भी बिजनेस करें, वहाँ पे इम्पॉर्टेंट ये नहीं है कि आपको वहाँ पे कितने कम या कितने ज़्यादा अमाउंट का इनकम वहाँ पे हो रहा है। असली और इम्पॉर्टेंट सवाल ये है कि आप उस जॉब में क्या और किस तरह का इंसान बन रहे हो, कितना आपको एक्सपीरियंस, कितना आपको नॉलेज, कितना आपका स्किल्स वहाँ पे बढ़ रहा है। अगर स्किल्स बढ़ रहा है तो आपकी इनकम फ्यूचर में बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, अदरवाइज़ आपको बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है और आपकी इनकम फ्यूचर में रुक सकती है। तो दोस्तों आई होप कि आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे और अपने जॉब में, अपने काम में, अपने बिजनेस में इस बात पे फोकस रखेंगे कि आप वहाँ पे क्या कुछ सीख रहे हो, किस तरह का इंसान बन रहे हो। तो दोस्तों मैसेज पसंद आया हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।